देयर स्रुइन्स, आज मैं सैल या जिसे सोर्स of ऐलेक्टरोमोकीफोर्स दिनॉड करते हैं ए के साथ इसका शॉर्ट कर लिखते हैं इमफ, यह पड़ने जा रहा हूँ ठीक है अब सबसे पहले यह है कि ये आपने पहले वे आपको कि सैल को symbolically कैसे repreend करेंगे ऐसे, बड़े वाली plate पे pasty potential होता है, छोटे वाली plate पे negative और जो भी crunch cell से चलता है, तो वो pasty plate से ही चलना है, जो भी electron आएगा, वो pasty plate पे ही enter करेगा और negative plate से ही बाहर जाएगा लेकिन जो भी crunch आएगा वो negative plate में enter करेगा और pasty plate से ही बाहर आएगा तो अगर हम cell की बात करें कि cell में है क्या क्या चीज, तो इसका मतलब हो गया, एक cell में anode होता है जिसे generally physics में आप pasty plate को बोलते हैं एक cathode होता है जिसे आप इस plate पे reactive charge है जिसे cathode बोलते हैं, और दोनों को अगर एक साथ बोलना हो, तो हम electrodes बोलते हैं, electrodes और एक electrolyte electrolyte क्या है solution जहां dry paste होती है ठीक है दो electrode के बीच में इसका मतलब cell के ये तीनी पार्ट है electrodes और dry paste जिसको electrolyte बोला, है ना, तो basically दो ही होगे electrodes, अगर आसे बोलना हो, cathode anode और electrodes तो तीन पार्ट हो जाएगे तो एक, जैसे ही electron cell के अंदर से भी पास होगा, इसका मतलब हो गया electron भी क्या करेगा उस सारी, cell क्या करेगा, उस electron को पास होने से थोड़ा सा oppose करेगा, इसका मतलब हो गया, cell भी एक resistance देता है जिसे internal resistance की हम बात करेंगे कि cell की resistance को internal resistance बोलते हैं, है ना ये resistance क्या है this is resistance by the cell, है ना तो जब, it means current को जो भी electrodes और electrolyte oppose कर रहे है, वो internal resistance होगी, जिसे हमेशा आप small r से denote करते हैं, राइट अब question जे है, कि electromotive force क्या है है ना, electromotive force तो मान के चलें, कि ये एक cell है ये इसकी internal resistance ये एक cell है ना या इस त्रीके से मैतल है, internal resistance को आप cell के उपर बनाएजे है ना, ये एक cell तो ये दो ही मैतल है ये cell ये cell, internal resistance को इसके ऊपर शोग करते हैं या ऐसे series में शोग करते हैं ठीक है तो कहने का meaning ये हो गया कि cell के दो terminal बड़े वाले electrode जिसका अपने ज्यादा अलंग्द शोग की हुई है उसे मैंने बोला positive और शोटे वाले को मैंने बोला negative इदर positive potential होता है इदर negative potential होता है है न तो एक cell क्या है कि जैसे ही इसे क्या करेंगे किसी conductor के अकरास लगाएंगे उस conductor के अकरास ये potential difference provide कर देता है तो cell की एक definition आ जाएगी क्या इट प्रवाइड प्रवाइड पोटेंशल डिफ्रेंस अकरास इस दा टू एंड्स आफ ऑ क्नुक्टर है न ये बोल सकते हैं हम cell के लिए other advice आप क्या बोल सकते हैं कि ये क्या करेगा cell क्या क्या किया जाता है used to provide क्या provide electrical energy electrical energy in a circuit तो जिस circuit में भी cell लगा हुआ है तो उसमें वो electrical energy means crunch चलने शुरू हो जाएगा अब अगर हम क्या बोलें कि ये हमारे पास cell है ये इसके दो terminal है ये इसके उपर उसकी internal resistance है अगर मैं एक bolt meter लेता हूँ और एक bolt meter को cell के positive के साथ connect कर देता हूँ और एक दूसरे terminal bolt meter का cell के negative साथ यो positive के साथ connect होगा उदर positive charge यो negative साथ connect होगा उदर negative charge इस case में bolt meter की resistance को हम बहुत ज़्यादे high resistance मानते हैं इस case में हम क्या मान के चलेंगे कि cell से कोई भी current नहीं चल रहा है cell यो है कोई current नहीं है लेकिन bolt meter reading जरूर दे रहा है तो bolt meter की reading इसका मतलब है कि bolt meter जहां कितना potential है और जहां कितना potential है उसके एक रास दूनों का potential difference जो है वो निकाल रहा है लेकिन इस case में cell जो है बोपन सरकिट में cell काम नहीं कर रहा है तो ये bolt meter की reading जो है हम बोलेंगे इस case में electromotive force होगी तो लेकिन अगर हम क्या करते है इस cell के एकरास में मान के चलो कि एक wire लेते हैं और वो बाहर भी cell के दोनों terminal के एकरास बाहर की resistance को हमेशन आप capital R लेकेंगे तो होगा क्या कि इस resistance जो है जो connector आपने लगाया जो wire लगाई उसमें current चलने शुरू हो गया जैसे मैंने बोला था कमेशन पास्टी टर्मिन से current शोग करना तो यह current चलने शुरू हो गया हम बोलेंगे cell जो है इसमें current जो है वो zero नहीं है उस बाहर में current है तो हम बोलेंगे cell जो है वो काम कर रहा है अगर cell जो काम कर रहा है इसमें bolt meter की reading सेम बोल्ट मेटर की अभी भी कोई क्या होगी बोल्ट मेटर की अभी भी जो रीडिंग है अब उस रीडिंग को आपने potential difference का नाम ही देना है तो मैंने सा difference हो गया इट मींट हर केस में दोनों केस में आप क्या देख रहे हैं इसमें बोल्ट मेटर की रेडिंग अगर बोल्ट मेटर की रेडिंग लेकिन सहल किसी टायप का current इडर नहें कर रहा हैं तो उससे reading को आप EMF लो लेंगे लेकिन अगर इसेल आई 0 नहीं है इस में किटम आइध श्राइइ चल रहा है तो उसी reading को आप potential difference बोलेंगे तो basically potential difference भी क्या है दो electrodes के बीच में potential difference when cell is in working condition when some current is drying from the cell और उनी दो electrode के potential difference when cell is not in working condition when no cell is drying from the no current is drying from the cell तो सम्झोगी जब करंट चल रहा है तो हम बोलेंगे close circuit हो गया जब करन नहीं चल रहा है तो automatically उस circuit को आप open circuit मान कर चलेंगे तो open circuit में जो bolt meter reading दे रहा है उस reading को EMF बोलेंगे और close circuit में जो bolt meter reading दे रहा है उस reading को आप potential difference मान के चलेंगे राइट अब जे internal resistance किस factor पर depend करती है factors on which r depends और क्या है internal resistance है तो आप नहीं देखना कि internal resistance किस किस factor पर depend कर रही है internal resistance बहुत सारे factor पर depend करती है पहले तो factor इस पर depend करती है कि nature of electrodes या electrolyte कि electrodes किसके बने हुए है silver के copper के zinc के iron के है न किस चीज़ का है और electrolyte मन जो solution लिया वो कुन सा solution है इस चीज़ पर भी डिपेंड करती है इस चीज़ पर भी डिपेंड करती है कि हमारे पास distance कितने है दो distance between electrodes जो दो electrodes है उनकी बीच में distance कितने है तो उसे मैं दी माल लेता हूं इस चीज़ पर भी इस चीज़ करती है एरिया आफ लेक्तोर्स इमर्ज अ systems कितने है इस चीज़ को में यह यतना electrolyte कम होगा it means level of electrolyte अगर level of electrolyte ज्याद होगा उतना ही मान के चलिए कि यह cell है लेक्ट्रोड लेबल जहारता क्या है electrolyte का तो understood है कि यह इतना अगर लेबल कम हो जाएगा तो उतना ही area जो है electrolyte का कम डिप कर रहे है और उसके बाद अगर हम देखें तो concentration of electrolyte क्या है electrolyte तो बहुत ज्यादा है थिक तो नहीं हो गया कहीं और सबसे important factor क्या है temperature of the cell तो उसमें electrode का temperature भी हो गया electrolyte का भी हो गया पूरा cell का temperature क्या है उसे मैं T मान कर चलता हूं concentration को मैं C मान कर चलता हूं तो इन इन फेक्टर से बहुत बहुत बार एक और यक्टिव ट्राइब क्वशन आ जाता है कि ड्रैक्टली है temperature ब्रैने से क्या होगा या क्या नियोगा तो मैं आपको एक शाटकर तरीके से बता जेता हूं कि आपने जाद रखना और जो है यह कोई फार्मूला नहीं है शिर्ट शाटकर बनाने का मैंने आपको बताया गया है कि इस तरीके से जा रखना ऐसे जाद रखिए D C upon A T है ना मैं फिर बता रहा हूं यह कोई फार्मूला नहीं है लेकिन इन फैक्टर को जाद रखने का ड्रेक्टली है इन्वर्सली है तो वो एक फार्मूला क्या है कि दिस्टेंस बढ़ेगा तो इंटरल रजिशेंस भी बढ़ेगी कंसेंटरेशन बढ़ेगी तो यह बी बढ़ेगी आयरियाव आ हुव ऑफ जो है लेक्ट्रोलाइड्स बढ़ेगा जित्ना ज़्यादा डिपोने उतने च्काम हो ज जाएगए तैंप्रेचर जित्ना रखे एक इंबादन की जा है उसके बाद अगर आप देखें तो हम रिलेशन पड़ने जा रहे हैं अभी तक आपने तीन चीजें पड़ी सेल की एक पड़ा अलेक्ट्रो मोटिफोर्स एक पोटेंचल डिफरेंस और एक सेल की इंटर्नल रजिस्टेंस इनके बीच में मैं जे उसकी इंटर्नल रजिस्टेंस है और जे दो इसको मैंने क्या क्या एकस्टर्नल बाइर के साथ जो ओडिया जिसकी रजिस्टेंस आर थी इस तर्मिल को ए इस तर्मिल को भी ए पे जो पोटेंचल है उसे मैं भी ए बोलता हूं और बी पे जो पोटेंचल है उसे मैं भी होगा और जही potential difference potential difference नहीं होगा EMF के case में current नहीं चल रहा है cell से और potential difference के case में current जीरू नहीं है it means current चल रहा है यह चीज़ आप चाल रखिए अब आपने क्या करना कि एक चीज़ जबाग में रखने कि जैसे ही कब electron जो है या कब कब की circuit में current आता है यह potential जैसे ही मारे पास cell लगाया तब current कैसे आ गया तो मान के चलो कि जहां से यह wire connector चुरू हुआ जहां से जहां तक तो यह cell क्या करेगा इसके electrons को इसके electrons को connector की electrons cell जो है उसे accept करेगा और अपने electron जो है उस electron को क्या करेगा हम ऐसा मान कर चलते है उस electron को energy प्रवाइड करेगा और वो energy लेके वो electron इस connector में आया और जैसे आसे electron connector में चला और बापस वो cell में पहुंचेगा मतलब पूरा close loop बनाएगा उसकी energy खत्म हो गई होगी फिर वो energy प्रवाइड करेगा फिर एक रोंड लगाएगा है ना इस तरीके से वो चलता रहता और जो है सर्किट में करण चलता रहता है अगर हम आभी देखें तो EMF की definition क्या होगी EMF की definition है work done क्या work done क्या work done कर रहा है cell by the cell किसलिए in moving क्या moving करना a unit charge once around a closed loop closed loop क्यों बोल दिया मान के चलेगी electron ने जहां से energy ली cell से और ये energy दे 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 जाके खत्म हो जागी बापस तो जहां तक जो पहुंचेगा वही cell का EMF बोल जेंगे जिसका मतलब हो गया अगर हम ऐसे बोलें तो बड़न दो तरीके से करना पड़ रहा है कि दो जगा जहां पे इतनी सी जगा पर पोजिशन अलग है resistance आ रहा है और conductor की resistance है ना जिससे हम ऐसे बोलेंगे work done in moving charge कहां से कहां तो पहले मैं ले लेता हूँ B to A conductor में plus work done in moving charge कहां से कहां A to B तो इसी को आप अगर E M F बोलते हैं E F work done it means work done किस पे बड़न चार्ज पे कहां से कहां तो पहले जा रहा है वो B to A मिन्स conductor में plus work done कहां से कहां तो फिर वो A to B कभी तो complete loop होगा B से चला था और B पे वापस आ गया तो complete loop it means potential difference है ना B और A और potential difference हम इसे A B बोल रहे हैं अब E M F क्या हो गया potential difference B to A potential difference जो है वो R I होता है B to A conductor conductor की resistance R है और connector में current I चल रहे है और Intel की resistance R है और cell में भी तो भी same current चल रहे है यह आ गया है यह ना वाट अगर हम ओम जला की बात करें तो B is equal to R I और ओम जला जो है वो conductor में जो current चल रहा है connector पर अप्लाई हो रहे है cell में नहीं हम उसे apply करेंगे तो यह हमारे पास B plus R I कर दिया है ना this is the required relation और इससे एक चीज़ clear भी होगी electro motive force potential difference से बढ़ी होगी कव जब cell जो है वो काम कर रहे current जो है वो zero नहीं है जो है जिसका मतलब हो गया cell is not working कि cell काम नहीं कर रहे है है ना तो जब cell काम ही नहीं कर रहा है दो इक निशन हो सकती है कि इतनी ज़्यादा है आप position मिल चुकी है है ना कि वो का मतलब से current नहीं डुरा हो रहा है उस case में E is equal to जब I zero हो जाएगा तो A is equal to B है ना तो electro motive force और potential difference बराबर भी होते हैं इस चीज़ को भी आप लेके चलें कि कब बराबर होते हैं बोगी चीज़ आप जहां पर रखें आप कुछ थोड़ा सा हम जल्दी से graphically explanation पढ़ लेते हैं graph पहला case मैं ले लेता हूं graph हम ले रहे हैं E versus R के बीच में है ना अब देखो एक cell के across अगर मैं जहीं बात किया है resistance में change कर देता हूं तो इसका मतोड़ी की इसका EMF change हो गया EMF अभी भी इसी का उतने रहेगा तो E जो है वो resistance पे depend नहीं कर रहा है है ना इसलिए वो E भी रहेगा तो हम बोलेंगे E is independent upon R यह graph दूसरा आगर मैं graph लेता हूं तो potential difference versus R का graph लेके चलता हूं अभी आपने देखा कि यह potential difference V is equal to R I होता है और एक cell में जब current चलता है तो I कितना होगा cell में कितना EMF है और दोनों resistance को माइन हो जाएगी conductor की भी cell की भी तो E प्लस R प्लस R इसी को थोड़ा सा मैं rearrange करके लिखता हूं तो R प्लस R upon यह वाला R इदर जिसे मैं ऐसे लिखा R और R1 प्लस R upon R तो जहां पे मैं थोड़ा से एक दो case लेके चलता हूं कि मान के चलें कि हमारे पास यह resistance जो है वो 0 थी तो हमारे पास उसमें potential और उसके बीच में बना नाम है तो हम बोलें कि यह भी तो 0 ही है R 0 करें तो यह 0 तो यह हमारे पास potential भी 0 जाएगा अगर मैं R को increase करता जाओं है ना तो यह R उपर ही जाता बेसिकली तो it means potential difference भी increase हो रहा है फिर मैं अगर बोलता हूं कि R हमारे पास कितना हो जाए R हमारे पास cell की internal resistance के बराबर हो जाए तो उसमें आप देखिए क्या हो जाएगा V is equal to तो जब R और जे एकल हो जाएगा तो one two it means EMF के half हो जाएगा अगर R हम infinity पे बहुत जादा जादा कर दे तो उस case पे हमारे पास हम क्या बोलेंगे potential difference जो है वो EMF के बराबर हो जाएगा infinity हो जाएगा जो खत्म हो जाएगा potential difference is equal to EMF के बराबर तो अगर इसका अपने graph लाड़ करना होगा तो जे आगया R जे आगया B तो starting में क्या देखा अपने starting में बढ़ी रहे और कुछ देर के बाद जाके EMF जो cancel हो जाएगा तो जे चीज हमारे पास total EMF जो है R और R के case में अगर जे E है और R और R के case में जे EY2 हो जाता है और किसी particle के बाद चाहे R जतना margin क्रीज कर जाओं फिर वो E ही रहेगा और एक last case में लेके चल रहा हूँ कि third के हम बना रहे है potential difference versus current का graph potential difference versus current का graph बना रहे है अब आपने देखा कि since यो E यो है वो potential I R के equal है है ना यहां हम बोलेंगे V is equal to E minus I R के equal है V is equal to minus I R plus E मैंने ऐसे क्यों लिखा क्योंकि state line की equation जो है M X plus C is type यह होगी है ना तो E to constant है cell की तो जिसी M जो है इसे क्या बोला जाएगा इसे बोला जाता है slope तो जहाँ slope क्या आ रही है negative इसलिए जब भी आपने graph बनाना होगा potential difference और current का आपने उस graph को state line जिरूर बनानी है लेकिन उसकी slope जो है वो slope negative है ना तो it means जैसे ही current zero है potential difference maximum value है current अगर बढ़ रहा है तो potential difference कम हो रहा है slow push की negative हा रहा है this is all about cell and its different parameters thank you very much झाता झाल झाल